Welcome back दोस्तों, आज आपका वही लेके आ चुका है Oppo K12x दमदार स्मार्टफोन है जो आपको सिर्फ मिलता है तेरह हजार रुपए की प्राइस सेगमेंट में। और सबसे पहले इसकी डिजाइन देख सकते हो, काफी ज्यादा गजब की है। क्या आपको पता है जितनी कमाल की इसकी डिजाइन है ना, उससे कई गुना ज्यादा इसमें मजेदार Hidden Features मिलते हैं। सबसे पहले बता देता हूँ, तेरह हजार रुपए की प्राइस में six G B RAM, one twenty eight G B storage, five thousand one hundred M H battery और उसको चार्ज करने के लिए 45 वोल्ट वायर्ड चार्जर मिल जाता है और MediaTek Dimensity six three double zero processor. शायद ही इस प्राइस सेगमेंट में आपको किसी अदर ब्रांड में इतने सारे फीचर्स मिलते होंगे। 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट है। तो गाइज अगर आप इसको खरीदने की सोच रहे हो या फिर खरीद चुके हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। इस स्मार्टफोन में कौन-कौन से मजेदार Hidden Features मिलते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। गाइज बिना किसी देरी के फटाफट से करते हैं स्टार्ट। गाइज ये स्मार्टफोन में अगर एक हाथ वन हैंडेड यूज करना चाहता हूं तो बिल्कुल कर सकते हो, बस इसके लिए एक आपको बेस्ट ऑप्शन भी मिल जाता है। इस तरीके से नीचे से स्लाइड करोगे स्क्रीन साइज छोटी हो जाएगी और आप एक हाथ से आसानी से यूज कर पाओगे। तो बस इसको ऑन करने के लिए सिंपल आपको स्मार्टफोन की सेटिंग में जाना है, एडिशनल सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर वन हैंडेड मोड का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर जाकर इसको यहाँ से ऑन कर देना है। अब चाहे आप कोई भी स्मार्टफोन की स्क्रीन के ऊपर हो, जैसे कोई भी एप्लीकेशन में हो, बस नीचे से स्लाइड करके उसको वन हैंडेड एक हाथ से आसानी से यूज कर पाओगे। और अब बात करते हैं अगर आपका ये स्मार्टफोन घर में किसी बच्चे के पास में या फिर अपने खुद के पास में और आप पता लगाना चाहते हो पूरा दिन अपन ने इस स्मार्टफोन में क्या-क्या यूज किया है, तो बिल्कुल लगा सकते हो। स्मार्टफोन की सेटिंग में जाना है, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस जैसे डिजिटल एंड वेलबिंग कंट्रोल्स के ऊपर क्लिक करना है। अब इसमें देख सकते हो यहाँ पर मैंने स्मार्टफोन को तेरह मिनट यूज किया है, दस बार अनलॉक किया है, एक नोटिफिकेशन आया है और कैमरा को मैंने कुछ इस देर यूज किया है। तो इस तरीके से आपको सारी डिटेल इसी में मिल जाएगी। गाइज आपने देखा होगा जैसे हम रिसेंट बार को यूज करते हैं और कोई एप्लीकेशन अपन को ओपन करनी है लेकिन अपने पास में कोई बैठा है, तो इसमें देख सकते हो जैसे कैमरा के अंदर क्या है वो बाहर से शो हो रहा है और आप इसको हाइड करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। थ्री बटन के ऊपर क्लिक करना है, हाइड कंटेंट के ऊपर क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो कैमरा के इनसाइड आपको कुछ भी दिखाई नहीं देगा। इसी तरीके से फोटोज के इनसाइड भी आप हाइड कर सकते हो थ्री बटन के ऊपर क्लिक करके। गाइज जैसे मैं इसमें ऐप ड्रॉर को नीचे लाता हूं तो यहाँ पर मैं जैसे साइलेंट मोड को ऑन करता हूं, इसको राउंड सर्कल में देखा है, लेकिन अगर आप इसके सर्कल को चेंज करना चाहते हो तो सिंपल कर सकते हो। स्मार्टफोन की सेटिंग में जाना है, वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप वॉलपेपर, फॉन्ट स्टाइल ये सब तो चेंज कर सकते हो, लेकिन नीचे आने पर क्विक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा।
जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है और इसमें देख सकते हो डिफॉल्ट के अंदर राउंड सर्कल मिलेगा। इसमें ये वाला देख सकते हो कुछ इस तरीके से चेंजेस हो चुका है और इसको कुछ इस डिजाइन में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो आप अपने स्मार्टफोन को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइजेशन कर पाओगे। और इसी तरीके से आपको आइकॉन कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आपके स्मार्टफोन में ये सारी एप्लीकेशन कुछ इस डिजाइन के अंदर है तो आप उसको इसमें मटेरियल पब्बल के अंदर या फिर कस्टमाइजेशन करके इनको और भी अच्छी खासी डिजाइन में चेंज कर पाओगे। जैसे ये वाला राउंड सर्कल देख सकते हो कितना मजेदार है और फेसबुक के नीचे इसका नाम लिखा हुआ है। अगर आप इसको हटाना चाहते हो तो ये भी हटा सकते हो। इससे आपका एप्लीकेशन के अंदर स्मार्टफोन की यूआई और भी ज़्यादा यूनिक लगेगा। शो ऐप नेम को डिसेबल कर देना है और इनके आइकॉन को छोटा या फिर बड़ा करना चाहते हो वो भी आप कस्टमाइज करके अप्लाई कर सकते हो। अब आप अपने स्मार्टफोन की होम स्क्रीन पर जाकर देखोगे वहां पर आपको सारी एप्लीकेशन कुछ इस डिजाइन के अंदर और इनके नीचे नाम दिखाई नहीं देगा, जिससे स्मार्टफोन और भी ज़्यादा यूनिक लगेगा। तो ये सारे फीचर्स भी आपको इसमें मिल जाते हैं। वॉलपेपर चेंज करना चाहते हो तो आपको वॉलपेपर के अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स भी मिल जाते हैं, जिनको आप थीम्स के अकॉर्डिंग वॉलपेपर चेंज कर सकते हो। एक चीज़ फॉन्ट के ऊपर क्लिक करते हो तो आप इसमें फॉन्ट की साइज को भी बढ़ा सकते हो। जैसे मैं कुछ हद तक इसकी साइज को बढ़ा देता हूँ। अब मेरे स्मार्टफोन में जो कुछ भी लिखा हुआ है उसकी साइज बड़ी हो चुकी है। और एक मजेदार फीचर्स बता देता हूँ, जैसे कि इसमें आप डबल टैप करके लॉक, डबल टैप करके ऑन तो कर सकते हो। और जैसे मैं स्मार्टफोन को एक हाथ से यूज कर रहा हूँ, अगर मुझे यहाँ पर फोटोज को ओपन करना है बिना किसी दूसरे हैंड को यूज में लिए हुए, तो इधर से स्लाइड करोगे और आपके फिंगर के नीचे सारी एप्लीकेशन आ जाएगी और आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हो। ये सारी सेटिंग ऑन करने के लिए सिंपल आपको होम स्क्रीन पर टैप करके रखना है, फिर इधर की तरफ स्लाइड करके मोर के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके अंदर आने के बाद में आपको सबसे पहले आइकॉन पुल डाउन गेस्चर्स का ऑप्शन मिलेगा, इसको ऑन कर देना है। आप जैसे ही इधर से आप स्लाइड करोगे तो सारी एप्लीकेशन आपके फिंगर के नीचे आ जाएगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया डबल टैप टू लॉक है, इसको ऑन करने के बाद में आप डबल टैप करके लॉक कर सकते हो और नीचे आने के बाद में double tap to wake off turn off screen का ऑप्शन मिल जाता है। इसको ऑन करने के बाद में आप डबल टैप करके ऑफ भी कर सकते हो, ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब एक और मजेदार फीचर्स बता देता हूँ, swipe down on home screen के ऊपर क्लिक करना है, इसमें नोटिफिकेशन ड्रॉअर सेट कर देना है। सेट करने के बाद में आप जैसे ही इसमें नीचे से स्लाइड करोगे तो ये ऐप ड्रॉअर नीचे आ जाएगा और आप इस तरीके से अपर एंड डाउन कर सकते हो, यानी आपको दूसरा हाथ काम में लेने की जरूरत नहीं होगी, डायरेक्ट ऐसे भी नीचे ला सकते हो नोटिफिकेशन ड्रॉअर को। गाइस जैसे कि मैं इस स्मार्टफोन में फेसबुक को यूज कर रहा हूं, अब मुझे कोई दूसरी एप्लीकेशन ओपन करनी है तो आप इधर से स्लाइड करते हो तो इसमें स्मार्ट स्लाइड बार का ऑप्शन मिल जाता है। अब मैसेज पे या व्हाट्सएप पर किसी को रिप्लाई देके आना है तो इसको आप डायरेक्ट यहाँ पर ऑन कर सकते हो। बस इसके लिए सिंपल एक बार फर्स्ट टाइम इस तरीके से करना है। आप देख सकते हो यहाँ पर ये ओपन हो चुका है। और इसी तरीके से आप दो दो एप्लीकेशन को एक साथ में चला सकते हो, जैसे व्हाट्सअप हो गया, फेसबुक हो गया, तो दो दो जगह पर ऑनलाइन रहकर चैटिंग भी कर सकते हो स्मार्ट स्लाइड बार की वजह से।
अगर आप स्मार्ट स्लाइड बार को ऑन करना चाहते हो तो स्मार्टफोन की सेटिंग में जाना है, स्पेशल फीचर्स के ऊपर क्लिक करना है और इसके अंदर आने के बाद में स्मार्ट स्लाइड बार का ऑप्शन मिलेगा जिसको यहाँ से ऑन कर देना है। अब ऑन करने के बाद में इधर से स्लाइड करके आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हो। जैसे मैं फोटोज़ को ओपन करता हूँ तो ये फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाता है और इसको मैं यहाँ से डायरेक्ट है जो कंट्रोल कर सकता हूँ। अब फोटो वगैरह देख सकते हो, इस तरीके से दो दो एप्लीकेशन को एक साथ में चला पाओगे। फिर इसी सेटिंग के अंदर आपको नीचे की तरफ गेस्चर्स एंड मोशन का ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। Turn on the torch with volume button, इसको अगर आप ऑन कर देते हो और स्मार्टफोन लॉक है तो वॉल्यूम बटन को डाउन वाले को प्रेस करके रखते हो तो इसमें टॉर्च ऑन हो जाती है फटाफट से। तो इस तरीके से आप भी इसमें कर सकते हो इस वाली सेटिंग को ऑन करके। अब मैं आपको एक बार फिर से वहीं पे लेके चलता हूँ, जैसे कि गाइज मैं आपको बता देता हूँ। ओके, अब स्मार्टफोन के गेस्चर्स एंड मोशन के अंदर आने के बाद में lift to ear to answer call का ऑप्शन मिलता है। जैसे आपको किसी को भी, किसी का भी कॉल आ रहा है, अगर आप ये वाला फीचर्स ऑन कर देते हो तो डायरेक्ट स्मार्टफोन को कान के पास में टच करने पर ये ऑटोमेटिकली आंसर दे देता है। ऑटो स्विच टू रिसीवर ये वाला ऑप्शन हो गया। Flip to mute incoming call, अगर आप इनको ऑन कर देते हो तो आपको किसी का भी कॉल आ रहा है और आप स्मार्टफोन को कुछ इस तरीके से फ्लिप करते हो तो ये ऑटोमेटिकली साइलेंट हो जाएगा कॉलिंग आने पर। तो इसमें काफ़ी सारे आपको गेस्चर्स एंड मोशन के ऑप्शन भी मिल जाएंगे। सबसे पहले आपको स्क्रीन ऑफ गेस्चर्स का ऑप्शन मिलता है। इसके अंदर आने के बाद में तो बहुत सारी कस्टमाइजेशन मिलेगी, जैसे O to open camera, V to torch on, इन सभी को आपको ऑन कर देना है। इसमें क्या होता है, जैसे कि स्मार्टफोन लॉक है, मैं ओ ड्रॉ करता हूँ तो स्मार्टफोन के अंदर ओपन कैमरा, कैमरा फटाफट से ओपन हो जाएगा। और जैसे टॉर्च ऑफ है, मैं स्मार्टफोन की लॉक स्क्रीन पर we draw करता हूं तो टॉर्च ऑन हो जाती है। तो इस तरीके से काफ़ी सारे गेस्चर्स का सपोर्ट मिल जाएगा। और हाँ, आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइजेशन भी कर सकते हो। सिंपल आपको स्मार्टफोन की सेटिंग में जाना है, इसी के अंदर स्पेशल फीचर्स के ऊपर क्लिक करके गेस्चर्स एंड मोशन के ऊपर जाकर स्क्रीन ऑफ गेस्चर्स के ऊपर क्लिक कर देना है। नीचे आने के बाद में आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि कुछ ये वाला साइन और फिर एम और डब्लू। इनके अंदर अगर आप अपनी फेवरेट एप्लीकेशन को ओपन करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। जैसे डब्लू के अंदर आप मैं एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब मैं यहाँ पर आने के बाद में अपनी फेवरेट एप्लीकेशन ओपन, जैसे क्रोम ब्राउजर को ओपन करना चाहता हूँ, स्मार्टफोन लॉक है और मैं यहाँ पर डब्लू ड्रॉ करता हूँ तो इसमें फटाफट से क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप फोन एप्लीकेशन या कोई अदर एप्लीकेशन को भी ओपन कर सकते हो। गाइज ये स्मार्टफोन तेरह हजार रुपए की प्राइस में one twenty hertz screen refresh rate के साथ में आता है। इस स्मार्टफोन के अंदर आने के बाद में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको कुछ डिस्प्ले की मजेदार सेटिंग बता देता हूं। सिंपल सबसे पहले आपको डार्क मोड मिलता है। अगर आप स्मार्टफोन को नाइट में यूज करते हो तो डार्क मोड को यूज करके ऑन कर सकते हो। इसको ऑन करने के बाद में यूज करोगे तो आंखों पर रोशनी कम गिरेगी, जैसे डिस्प्ले का कलर ब्लैक हो चुका है और आंखों के लिए काफी ज्यादा सही होगा। अगर आप इस स्मार्टफोन को, जैसे मैं एक बार नॉर्मल करके दिखा देता हूं, इसके अंदर आपको आई कंफर्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप ऑफिस में पूरा दिन स्मार्टफोन को यूज करते हो तो इस मोड को ऑन कर दीजिएगा। इसमें डिस्प्ले का कलर वार्म हो जाएगा और आंखों पर काफ़ी ज़्यादा सही रहेगा, आंखों पर रोशनी, वाइट टोन की रोशनी नहीं गिरेगी और स्मार्टफोन को आप अच्छी तरीके से यूज़ कर पाओगे ज़्यादा देर के लिए, डार्क सर्कल होने का डर नहीं होगा। और इसमें स्क्रीन रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिलता है, auto switch screen refresh rate. ये अभी ऑटो के ऊपर सेलेक्ट है तो बैटरी के अकॉर्डिंग ये सेलेक्ट कर देता है, लेकिन अगर आप any time any time fast use करना चाहते हो तो हाई के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। इसमें स्मार्टफोन की स्क्रीन रिफ्रेश रेट को 120 हर्ट्ज के ऊपर फास्ट यूज कर पाओगे। तो ये फीचर्स भी मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है। इस स्मार्टफोन में 120 हर्ट्ज की स्क्रीन रिफ्रेश रेट मिल जाती है इस प्राइस सेगमेंट में। जैसे कि आप देख सकते हो इस स्मार्टफोन में दो दो स्नैपचैट है, तो अगर आप भी स्नैपचैट को डुअल, व्हाट्सएप को डुअल या फिर इंस्टाग्राम को डुअल करना चाहते हो या फिर कोई भी एप्लीकेशन पर लॉक लगाना चाहते हो तो बिल्कुल लगा सकते हो। सिंपल स्मार्टफोन की सेटिंग में जाना है, ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेकंड नंबर ऐप क्लोनर का ऑप्शन मिलेगा। जैसे मैंने स्नैपचैट को डुअल किया है वैसे फेसबुक को भी डुअल कर देता हूँ। अब मेरे स्मार्टफोन में देख सकते हो दो दो फेसबुक आ चुकी है। मैं एक स्मार्टफोन में दो दो एप्लीकेशन पर यूज कर पाऊंगा अकाउंट बना के। और इसी में आप ऐप लॉक लगाना चाहते हो तो सिंपल आपको ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है, सबसे नीचे ऐप लॉक का ऑप्शन मिलेगा, फिर गो it करना है, इसको ऑन करना है, फिर यहाँ पर आपको सेटिंग के ऊपर जाकर पासवर्ड वगैरह सेटअप करना है। तो इसमें आप पैटर्न वगैरह कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, सिक्योरिटी वगैरह। फिर आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है, वो इसलिए अगर आप ये पासवर्ड या फिर पैटर्न भूल जाते हो तो इस आंसर को देकर आप फॉरगेट फॉरगेट कर सकते हो। अब मैं अमेजोन के ऊपर या कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर लॉक लगाना चाहता हूँ तो लॉक लगा सकते हो। जैसे मैंने अमेजोन के ऊपर लॉक लगा दिया है। अब आपको वेरीफाई करना होगा पहले लॉक को अनलॉक करने के लिए, तो इसमें ऐप लॉक का ऑप्शन भी मिल जाता है। गाइज मेरे स्मार्टफोन में अभी बैटरी कितना परसेंटेज है वो मुझे नहीं पता। अगर आप भी बैटरी के परसेंट ऑन करना चाहते हो तो सिंपल आपको जाना होगा स्मार्टफोन की सेटिंग में। यहाँ पर आने के बाद में नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के ऊपर क्लिक करना है। फिर दोबारा आपको स्टेटस बार के ऊपर क्लिक करना होगा। इसमें देख सकते हो notification icon, battery style, battery percentage का ऑप्शन मिल जाता है। अब आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, इनसाइड बैटरी के इनसाइड में परसेंटेज शो करवाना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, जिसमें बैटरी के इनसाइड में परसेंटेज शो होंगे। आउटसाइड के ऊपर क्लिक करते हो तो बैटरी के आउटसाइड में परसेंटेज शो होते हैं। इसी के अंदर आपको एक बेस्ट ऑप्शन मिलता है प्राइवेसी के लिए। जैसे कि आपको किसी व्हाट्सएप से मैसेज आता है तो आपको यहाँ पर उसका आइकॉन शो होगा, लेकिन आप चाहते हो कि उस एप्लीकेशन से मैसेज आए, अगर मेरे पास में कोई बैठा है उसको पता नहीं चलना चाहिए कि मैं उसको यूज कर रहा हूँ, तो आप उसको यहाँ पर आइकॉन, नोटिफिकेशन आइकॉन की जगह नेम में भी कन्वर्ट कर सकते हो, जैसे शो नंबर। अब इसके ऊपर क्लिक कर देते हो तो आपको चार पाँच जितनी भी एप्लीकेशन से मैसेज आएगा तो उनके नेम शो होगा, जैसे कि नंबर शो होंगे कि पांच एप्लीकेशन से मैसेज आया, ना कि उनके आइकॉन शो होंगे। और इसी तरीके से आपके स्मार्टफोन में कितनी एमबीपीएस आप नेट यूज कर रहे हो, रियल टाइम नेटवर्क स्पीड जानना चाहते हो तो इसमें आपको इसको ऑन कर देना है, रियल टाइम नेटवर्क स्पीड। अब आपके स्मार्टफोन में कितनी एमबीपीएस आप स्पीड यूज कर रहे हो रियल टाइम में, वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। और इसी setting notification and status bar के अंदर आपको मोर सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। एक मजेदार फीचर्स बता देता हूँ, जैसे नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिलता है, आपको इसको ऑन कर देना है। अब आपको कोई व्हाट्सएप पर मैसेज करके डिलीट फॉर एवरीवन करता है तो भी आपको पता चल जाएगा। और या फिर आपके यहाँ पर बहुत सारे नोटिफिकेशन आए हुए रहते हैं, आप उनको एक साथ में क्लियर ऑल कर देते हो तो आपको पता लगाना है तो बिल्कुल लगा सकते हो। दोबारा मोर सेटिंग के अंदर जाना है, नोटिफिकेशन हिस्ट्री में क्लिक करना है। अब देख सकते हो जो जो भी मेरे को मैसेज वगैरह एप्लीकेशन नोटिफिकेशन आया था वो यहाँ पर शो हो जाएंगे क्लियर करने के बाद में भी। और आपको कोई व्हाट्सएप पर मैसेज करके डिलीट फॉर एवरीवन करता है तो वो भी मैसेज यहाँ पर शो हो जाएगा। तो ये फीचर्स भी मुझे इसमें काफी ज्यादा मजेदार लगा है। इस वाले स्मार्टफोन के अंदर कैमरा में कौन-कौन से मोड्स मिलते हैं और कैमरा की सेटिंग एंड डिटेल भी बता देता हूँ। इसके रियर में आपको 32 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलता है, 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। सबसे पहले कैमरा ओपन करते ही आपको इसमें प्रो मोड मिल जाता है, जिसके अंदर आप काफ़ी सारी कस्टमाइजेशन कर सकते हो। फिर बात करते हैं वीडियो, जिसमें आप इस स्मार्टफोन में हाईएस्टली टेन एक्स तक जूम कर पाओगे। और वीडियो की हाईएस्ट क्वालिटी की बात करें तो इसमें आप ten eighty P sixty F P S में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। फिर बात करते हैं फोटो, जिसमें भी आप इस स्मार्टफोन में टेन एक्स तक जूम कर सकते हो। और गाइज इसके अंदर आपको देखे जाए तो यहाँ पर टू एक्स और वन एक्स का ऑप्शन डायरेक्ट मिल जाता है और फिर फिल्टर वगैरह लगाकर आप इसमें फोटो वगैरह भी क्लिक कर पाओगे। फाइनली बात करते हैं पोर्ट्रेट कैमरा, जिसमें आप ब्यूटी मोड के साथ में भी फिल्टर वगैरह लगा सकते हो। और इसमें आपको है जो कस्टमाइजेशन, डेप्थ सेंसर को कस्टमाइजेशन करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप as a like D S L R photo click करना चाहते हो तो 1.8 के ऊपर आपको अपर्चर वैल्यू रखना है। फिर इसमें आप फोटो क्लिक करोगे तो बैकग्राउंड में अच्छा खासा ब्लर हो जाएगा। और बात करते हैं मोर कैमरा की, तो इसमें आपको night, high res, panorama, slow motion, time lapse, dual view video, sticker, text scanner, ये सारे मोड्स इसके कैमरा में मिल जाते हैं। जैसे सिंपल आपको मैं फोटो क्लिक करके दिखा देता हूँ, इसकी शटर स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा सही है और काफ़ी बेस्ट तरीके से ये फोटो को ऑब्जर्व कर लेता है फास्ट तरीके से, और डिटेल भी इसमें काफ़ी अच्छी खासी मिल जाती है प्राइस के अकॉर्डिंग। तो गाइज ये थे इस स्मार्टफोन के मजेदार Hidden Features है। अगर इसके बारे में कुछ और जानना चाहते हो या फिर पार्ट 2 वीडियो चाहते हो तो कमेंट कीजिएगा। उससे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना होगा। मिलते हैं नेक्स्ट मजेदार वीडियो में। Bye bye.